असला दो वार्ट नो में आप आप सब चाप हो गया है यह से होगे कराज में के दिए फिर्फ हमें इसे आपर शेर के मुष्टा है आपको पांच के वजन कम आपने पर जाबता है वह भी ही हक बात धुबर शुट शुट बात दर बदस वोग है इसके लिए आपको सबसे पर ते बातारी दिखते कर नियत खराब होती है वो आप ठाने से आवर्ट करें यह जी मैंने कर पैसे पुरे बसूर नहीं चाहिए और मैंसे अच्छी तरीके से इसमें मैस कर रही थी आपने कोशिश करनी है कि सहरी के बाद पजल की नमाज की बाद आपके कम असकम आदर घंटा वॉक लाजमी करनी है चाहे नॉर्मर डे हो या रमजान हो वॉक करना बनता है क्योंकि खाने के बाद आप नमाज पढ़ेंगे और फिर सो जाएंगे तो ऐसा मत करें कम असकमादे घंटा वॉक करें तब के आपको भी थोड़ा रिलाक्स फिलो उसकी बाद आप सो जाएं अच्छा जी इसी तरह से आपने राप्रे करना है अफ़तार की बाद नमाज की बाद अगर आपको टाइम एक वाक लाजमी करें ठीक है वेट लॉस करना है तो बहुत सारी चीज़ों का ख्यार रखना नहीं फोरण से समोसे प्रकोड़े खाना शूरूर नहीं कर देना है आप फूट चाट खा देजिए एक खजू कहा दीजिए एक लेमू पानी या एक लास लेमू पानी में तो मलंगा एक चंबच डाना हो आप पी दीजिए कोई भी फ्रेश फूट जोस ले सकते लेकिन केल आवोइड खीजेगा खीड़ा नहीं हो से कि तर्बूस और फर्बूजा यह आप जाले सता घा सकते हैं डिनर भी खाये और डिनर में आदी रोटी दे सकते हैं सेम तिंक आपने सहरी में भी आदी रोटी लेनी है दही या जो भी रात का साला आपके पास है इसके इलावा सुल और रोजेना हाँ तो फॉर्टीन डेज आपके पास हैं फॉर्टीन डेज में आप एजली एजली फाइफ की जी तुरूस करें सकते हैं अगर आप खुद के साथ हैं थोड़ी सी महनत करें और खुश रहें एक्टिव रहें